सीतापुर के एकमात्र बसपा विधायक डॉक्टर हरगोविंद भार्गव को सपा ने हाथी से उतारकर राजनीतिक गलियारों में अपनी मजबूत झांकी का प्रदर्शन किया है, जबकि असली पिक्चर तो अभी आनी बाकी है।
यह झटका तो सपा ने भाजपा के प्रति नरम रुख रखने वाली बसपा को दिया है, लेकिन हलचल भाजपा में मच गई है।
दरअसल सीतापुर में भाजपा के कुछ विधायक अपनी ही पार्टी और सरकार से लंबे समय से असंतुष्ट चल रहे हैं। यह नाराजगी दबी जुबान ही नहीं बल्कि समय-समय पर सार्वजनिक भी होती रही है।
भाजपा के विधायकों की नाराजगी का एक कारण नहीं है। एक तो उनकी अपनी ही सरकार में उनकी सुनी नहीं जाती, यह रोना वह समय समय पर हर जगह रोते रहते हैं। दूसरा बड़ा कारण उनके अरमानों की विधायक निधि को बंद कर एक समान उन्हें बेरोजगार बना दिया जाना है।
केंद्र और प्रदेश में सरकार होते हुए भी भाजपा के एक विधायक का पार्टी नेतृत्व को खुली चुनौती देना और सर्वमान्य नेताओं के कार्यों पर सवाल खड़ा किया जाना सब कुछ सार्वजनिक कर देता है।
इसके अलावा और भी भाजपा के ऐसे विधायक हैं जो अंदर ही अंदर पार्टी से नाराज बैठे हैं और सही समय का इंतजार कर रहे हैं।
समाजवादी पार्टी ऐसे विधायकों पर न कि नजरें गड़ाए हुए है बल्कि संपर्क भी साधे हुए है। सूत्रों की माने तो भाजपा के कई विधायक सपा में मजबूत पकड़ वाले नेताओं के माध्यम से सपा मुखिया से संपर्क साधे हुए हैं।
सीतापुर की नौ विधानसभा क्षेत्रों में से सात विधानसभा क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, जिनमें से सेवता से पार्टी विधायक ज्ञान तिवारी को अगर छोड़ दें तो छह अन्य पार्टी के विधायक गैर दलों से आए हुए हैं।
पिछले 2017 विधानसभा चुनाव को अगर छोड़ दें तो उससे पहले 20 सालों तक जनपद में सर्वाधिक विधायक समाजवादी पार्टी के ही जीतते आए हैं। सपा के गढ़ को भाजपा ने ही ढहाया है।
राज्य में हो रहे उपचुनाव और बिहार विधानसभा चुनाव के परिणाम पर भी विधायकों की नजरें गड़ी हैं, क्योंकि यह परिणाम हवा का रुख तय कर देंगे। इसके बाद दलीय निष्ठाएं जुड़नी और बदलनी शुरू हो जाएंगी।
सीतापुर के सिधौली से एकमात्र बसपा विधायक डॉक्टर हरगोविंद भार्गव को हाथी से उतारकर सपा मुखिया अखिलेश यादव ने सभी को चौंकाया है, जिससे जनपद में बसपा का हाथी ही ढेर हो गया है।
2017 विधानसभा के चुनाव में भाजपा की प्रचंड लहर में भी सपा ने एक सीट तो जीती ही थी, जबकि दो सीटों पर भाजपा को कड़ी टक्कर दी थी। लिहाजा मुकाबला दोनों दलों के बीच ही तय होना माना जा रहा है। लेकिन उससे पहले शह और मात का खेल शुरू हो गया है। इसमें कौन जीतता है, कौन हारता है, यह सबसे बड़ी चुनावी रणनीति का हिस्सा बनेगा। तो आगे की पिक्चर के लिए बने रहिए eye india के साथ।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.